साशन और प्रसाशन की माने तो कॉरोना का पीका कर निकल चुका है जिसके बाद अब हालात भी धीरे धीरे सामान होते दिख रहे हैं वहीं सबीच देर ही सही लेकिन हालातों का जायजा लेने स्वास्त मंत्री डॉक्टर प्रबुराम चौधरी आर्थिक राजधानी इंदोर पहुचे जहां उन्हें जिसने भी धेकाया उसने यही सोचा बड़ी देर कर दी सहब आते आते देखिये ये खास रिपोर्ट प्रदेश में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच जनता की नजरें अधि किसी को सबसे जाधा ढूम रहे थी तो वो कोई और नहीं बलकि स्वास्त मंत्री डॉक्टर प्रबुराम चौधरी थे इतना ही नहीं कॉंग्रेस ने तो मंत्री जी को ढून कर लाने वालों को इनाम देने तक की घोशना कर डाली थी लेकिन फिर जैसे ही हालाद समानी की तरफ बढ़ने लगे वैसे ही स्वास्त मंत्री एक बार फिर जनता को बचाने निकले जहां वे सीम साब के सपनों के शहर पहुँचे और समीक्षा बैठकली झालों कुल मिलाकर देखा जाए तो महामारी के संकट भरे दौर में डॉक्टर मंत्री जी की एस समवेदन शीलता तो जनता के मन में सालों तक बनी रहेगी, वहाई कॉंग्रिस भी बारी बारी से मंत्री जी के देड़ी पर तंच कस्ती रहेगी ब्यूर रिपोर्ट, MP 뉴스 इंदौर